हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ। पुलिस की रात्रि गश्त का स्टिंग ऑपरेशन। बाड़मेर शहर के देर रात में चोरियों की घटनाएं लगातार बढ़ रही हैं। पिछले महीने भर में 6-8 चोरियों की घटनाएं शहर के ढाणी बाजार से लगाकर प्रताप जी की प्रोल के दायरे तक घटित हो चुकी है। घटनाओं को लेकर बाड़मेर एसपी ने शहर कोतवाल के साथ रात्रि गश्त का निरीक्षण किया था। फोन के माध्यम से आगे से आगे मिलती हैं सूचनाएं। रात्रि गश्त में विभिन्न मुख्य सड़कों और चौराहों पर पुलिस कर्मी तैनात रहते हैं। इस दौरान पुलिस अधिकारियों द्वारा भी रात्रि गश्त का निरीक्षण किया जाता है, लेकिन गश्त पर तैनात पुलिस सिपाहियों को फोन के माध्यम से आगे से आगे ये सूचना मिलती जाती है कि पुलिस के अधिकारी आपकी तरफ आ रहे हैं, अभी यहाँ से निकले हैं और पुलिसकर्मी अलर्ट हो जाते हैं। पुलिस लाइन से प्रताप जी की प्रोल में रात्रि गश्त का हाल। पुलिस लाइन से विवेकानंद सर्कल तक दो पुलिसकर्मी तैनात, राजकीय अस्पताल से अहिंसा सर्कल तक कोई नहीं। अहिंसा सर्कल से मुख्य स्टेशन रोड, गांधी चौक, हनुमान मंदिर तक कोई गश्त नजर नहीं आई। गढ़ मंदिर से सब्जी मंडी तक दो पुलिसकर्मी तैनात मिले। सब्जी मंडी से चिड़ियों की जाल तो पुलिसकर्मी तैनात थे, लेकिन सोमवार रात करीब डेढ़ बजे तक जब रात्रिकालीन गश्त को लेकर स्टिंग ऑपरेशन किया गया, जिसमें सब्जी मंडी से लगाकर चिड़ियों की जाल के दायरे में ड्यूटी पर तैनात सिपाही सब्जी मंडी पर सोते हुए नजर आए, जिसमें से एक ने अपना नाम घेवर राम तो दूसरे ने अपना नाम मनीष कुमार बताया। बाड़मेर से JAGRUK TV की रिपोर्ट।